आधनियत सभापती जी 24 के चुनाव में कॉंग्रेस के लिए भी इस देश की जनता ने जनादेश दिया है और इस देश की जनादेश है कि आप बहीं बैठिये भी पक्षमाई बैठो और तरक खतम हो जाए तो चीटते रहो चिलाते रहो आधनियत सभापती जी कॉंग्रेस के इतिहास का ये पहला मोका है जब लगातार तीन बार लगातार तीन बार कॉंग्रेस सो का आंकड़ा पार नहीं कर पाई है कॉंग्रेस के इतिहास में ये तीसरी सबसे बड़ी हार है तीसरा सबसे खराब प्रदर्शन है अच्छा होता कॉंग्रेस अपनी हार्ट्स विकार करती जनता जनार्दन के आदेश को सरांखों पर चड़ाती ममंधन करती लेकिन ये तो कुछ शिरसाथन करने में लगे हुए है और कॉंग्रेस और उसकी इकोसिस्टेम दिन रात बिजली जला करके हिंदुस्तान के नागरिकों के मन में ये प्रस्थापित करने की कोशिश कर रहे हैं कि उन्होंने हमें हरा दिया है आदेन ये सराप्रती जी ऐसा क्यों हो रहा है मैं जरा अपने सामाने जीवन के अनगों से बताता हूँ कोई छोटा बच्चा साइकल लेके निकला है और अगर वो बच्चा गिर जाता है साइकल से लुड़क जाता है रोने लगता है तो कोई बड़ा व्यक्ति आकर के उसके पाथ पहुंच जाता है और उसको कहता है देखो चीटी मर गई देखो चीडिया उड़ गई अरे देखो तुम तो बहुत बड़िया साइकल चलाते हो अरे तुम तो गिर नहीं हो ऐसा करके उसका जड़ा मदफ ठीट करने के लिए प्रयास करते है उसका धान भटका करके उस बच्चे का मन बहला देते तो आजकल बच्चे का मन बहला देका काब चल रहा और कॉंग्रेस का कॉंग्रेस के लोग और उनका एकोसिस्टी आजकल यह मन बहला देका काब कर रहा है आजनिय सभापती जी 1984 उस चुनाव को याद की जीए उसके बाद इस देश में दस लोग सभा के चुनाव हुए 84 के बाद दस दस लोग सभा के चुना होने के बाव जीपी कॉंग्रेस जाइसो के आंकड़े को छू नहीं पाई है इस बार किसी तरह 99 निन्ना नबे के चक्र में फसे गए हैं आदनिय समापती जी मुझे किस्सा याद आता है